Hey guys welcome back और आज के वीडियो में 2014 का टाउन हॉल 10 चैलेंज कैसे बीट करना है फटाफट जाके चेक करते हैं। बट आगे बढ़ने से पहले please and please guys like करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। उसी के साथ इन गेम कुछ भी परचेज करते हो तो कोड अड्डा जरूर यूज करें, इससे काफी सपोर्ट मिलता है मुझे एंड फैमिली को, तो गाइस do support. चलिए फटाफट मैं आपसे शेयर करता हूं कि टाउन हॉल 10 जो 2014 चैलेंज है उसे आप कैसे बीट कर सकते हैं। सो लेट्स begin. तो गाइस ये one of the tough challenges हैं, जितने भी चैलेंजेस आपको देखने को मिलेंगे, और इसको बीट करना इतना मुश्किल नहीं। आप किंग क्वीन ड्रॉप करेंगे एंड उसी के साथ ये वाला जो सेक्शन है वो आप किंग क्वीन से क्लियर करेंगे। एक आधा विजर्ड भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, और मैं आपको धीरे धीरे और डेप्थ में बताऊंगा कि क्या फ़ायदा है यहाँ से आप अगर हीरो सुई करते हो तो। जैसे कि आप देख सकते हो गाइस, हमने विजर्ड से थोड़ा फनल सेट कर दिया ताकि किंग जो है वो स्टोरेज पे आए और उसके बाद कोर पे आए। क्वीन जो है वो भी काफ़ी अच्छा वर्क कर रही है यहाँ पे। क्वीन जो है ये आर्मी कैंप निकालने के बाद जो है वो वापस कोर में मूव करेगी और आपको सीसी क्लियर करके देगी। आपके पास जैप स्पेल्स है जो आप यूज़ करोगे यहाँ पे इन आर्चर्स के ऊपर, ताकि आपके हीरोज जो है इन आर्चर्स पर डिस्ट्रैक्ट ना हो। एक जैप मैंने यहाँ पे किया और एक जैप और हमने यहाँ पे किया। आप चाहो तो थोड़ा वेट करके एक ही जैप से सारी चीज़ें क्लियर कर सकते हो। मैं थोड़ा सा जल्दबाजी कर दी थी, इसकी वजह से मुझे दो जैप वहाँ पे यूज़ करने पड़े। अब क्वीन यहाँ पे दोनों विजर्ड टावर भी क्लियर कर लेगी, मोटार्स भी क्लियर कर लेगी, और अगर आपका लक अच्छा रहा तो एनिमी क्वीन जो है वो भी क्लियर कर देगी। लक क्या, आपको टेन ऑफ मतलब नाइन आउट ऑफ टेन टाइम्स में आपकी क्वीन जो है वो एनिमी क्वीन भी क्लियर कर देगी। सो, ये काफ़ी अच्छी वैल्यू जो है आप देख सकते हो यहाँ पे। और एनिमी जो किंग है वो भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा डैमेज हो चुका है, बट वो एक इशू नहीं है क्योंकि आप लालो करने वाले हो। कॉर्नर पर टेस्ला से आप कुछ लून्स ड्रॉप करना, दो हाउंड पहले यहाँ पे यूज़ करोगे, एक सीसी में हाउंड है आपके पास, हाउंड्स की कमी नहीं है, आराम से हाउंड्स जो है वो दबा के यूज़ करो क्योंकि उसके जो पॉप्स है वो बेस क्लियर करने में आपको हेल्प करेंगे। तो आप जैसे देख सकते हो मैं अपने लून्स को प्रोटेक्ट कर रहा हूँ क्योंकि लून्स की क्वांटिटी थोड़ी कम है, हाउंड्स काफ़ी सारे हैं आपको आपके पास, तो हाउंड्स जो है वो आप आराम से यूज़ करो। हमारे पास काफ़ी सारे रेज स्पेल्स हैं, हमने यहाँ पे एक रेज यूज़ किया, आगे जाके एक और यहाँ पे रेज यूज़ करेंगे ताकि आपके बलून्स जो है वो क्रूज करे पूरे बेस में। और हाउंड्स जैसे ये देख सकते हो अभी भी तीन हाउंड्स बचे, अभी भी इसके बाद और दो हाउंड्स बचे हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि हाउंड्स को बिल्कुल आप कंजूसी ना करो, दबा के यूज़ करो क्योंकि आपके पास काफ़ी सारे हैं और पफ्स जो है वो आपको बेस क्लियर करने में हेल्प करेंगे। इस वक्त आप देख सकते हो सारे बेस के स्प्लैश खत्म हो चुके हैं और कोई ऐसा चीज़ बचा नहीं है जो आपके लून्स को रोक पाएगा। और अभी भी आपके पास एक जैप और एक रेज पड़ा हुआ है जो अगर आप चाहो तो स्वैग भी कर सकते हो, आपके ऊपर डिपेंड करता है क्योंकि अभी भी आपके पास वक्त भी काफ़ी है एंड उसी के साथ आपके लून्स काफ़ी बचे हुए, काफ़ी पप्स बचे हुए हैं। यहाँ पे बैक साइड पे आप देख सकते हो आपके मिनियंस भी क्लियर कर रहे हैं बेस को। एंड गाइस काफ़ी ईजी वे है, अगर आप इस वे से जाते हो इस बेस पे तो आप इजीली हर एक चांस पे इस बेस को बीट कर सकते हो। बट जैसा मैं हमेशा कहता हूँ गाइस, अनलिमिटेड चांसेस है आपके पास, कोई बात नहीं अगर आप एक बार फेल करते हो आप वापस से शुरू कर सकते हो और बहुत जल्द से जल्द इस बेस को बीट करके ये लेवल भी पार कर सकते हो। और ये हमारा 2014 का लेवल था, अब इसके बाद जो है वो 2015 जो है वो टाउन हॉल 11 का लेवल है जो one of the toughest level होने वाला है। कैसे बीट करेंगे वो मैं कल के वीडियो में आपसे शेयर करूंगा गाइस। आज के वीडियो में इतना ही, होप श्योर आपको वीडियो आपने एंजॉय करा। प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। मिलूंगा तब तक नेक्स्ट वीडियो में। एज ऑलवेज गाइस, जय हिंद, बाय।